हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल and very very warm welcome to Unacademy CLAT and other law entrance examinations channel. मैं हूं एडवोकेट विजेंद्र सिंह चौधरी और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूं उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो CUET PG 2024 and CUET PG 2025 को टारगेट कर रहे हैं। यस my dear aspirants, आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट सबसे पहला यह है कि भैया 9 तारीख से आपकी विंडो ओपन हो रही है करेक्शन के लिए। आपने अपना फॉर्म फिल कर दिया है जो कि कल लास्ट डेट थी सेवंथ। अब इसके बाद एक्सटेंशंस की दुआएं हम नहीं मांगते हैं कि और आगे बढ़ जाए, लेकिन आज के सेशन का सबसे बड़ा यूएसपी क्या होगा जो कि मैं इस सेशन के आखिरी के दो मिनट में आपको देने वाला हूं। तो स्टार्ट से लेके आखिरी तक वीडियो को जरूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, because इसमें बहुत माइन्यूट चीजें हैं जो कि मैं आपको बताने वाला हूं, जो कि आपको कोई भी एडुकेटर नहीं बताएगा और आपको ये बातें बहुत ध्यान रखनी होंगी अपने एग्जामिनेशंस के टाइम पे। जी हां, सबसे पहले स्टार्ट करता हूं एग्जामिनेशंस के पैटर्न की। तो बेटा एक कंप्यूटर बेस्ड पेपर होने वाला है, मतलब आप एक कंप्यूटर पे बैठेंगे, वहां आपको अपना पेपर दिखाई देगा और आपको उसी कंप्यूटर के ऊपर पेपर को देना होगा। मेरा नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो बेसिकली पेपर को अटेम्प्ट करने का होगा। जो मैं इसके बाद में जो भी एक वीडियो लेने वाला हूं वो वीडियो कंप्यूटर पे ऊपर बैठ के जिस तरीके से आप पेपर लेते हैं, क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं जिनको आप सही से यूज कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारा बच्चा सही से पेपर देना नहीं जानता है। अनदर थिंग, यहां पे आपका पैटर्न जो है ये दो तरीके से होगा, that means Hindi और इंग्लिश आप यहां पे चूज कर सकते हैं अपनी लैंग्वेज को, और ये 105 मिनट का पेपर होने वाला है। और सबसे बेहतरीन बात, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं, एमसीक्यूज बेस्ड ये पूरा पेपर होगा। और पिछले साल के मुकाबले अब की बार 100 क्वेश्चंस नहीं, अब आपको सिर्फ 75 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे। देखिए यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है and that is negative marking. देखिए बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कि सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना एक बहुत अच्छा आइडिया है। मैं आपको कहता हूं कि बिल्कुल भी अच्छा आइडिया नहीं है। आपको हमेशा अपने पेपर को पहले इवेलुएट करना है कि मुझे टोटल क्वेश्चंस कितने आते हैं। फॉर एन एग्जांपल आपको 75 क्वेश्चंस में से, फॉर एन एग्जांपल आपको 75 क्वेश्चंस में से 50 क्वेश्चंस आते हैं, पेंडिंग 25 क्वेश्चंस हैं, जिनमें से 15 क्वेश्चंस ऐसे हैं जहां पे आप डाउटफुल हैं, जहां पे आप लिटरली डाउटफुल हैं, आप 50% प्रोबेबिलिटी जा चुके हैं कि या तो ए सही होगा या बी सही होगा, यहां तक आप पहुंच चुके हैं। ऐसे कुछ 15 क्वेश्चंस हैं और 10 क्वेश्चन वो हैं जो कि बेसिकली आपको बिल्कुल भी नहीं आते हैं। कोई दिक्कत नहीं है, इन 10 क्वेश्चन को छोड़ने में कहीं कोई परेशानी नहीं है। सबसे पहला टारगेट होना चाहिए कि आप इन 50 क्वेश्चंस को सही से अटेम्प्ट करें and then come to these 15 questions. और इन 15 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए आप मेरी जो तुक्का की जो निंजा टेक्निक है उसे एक बार आप ट्राई करके अपने मॉक्स के अंदर देख सकते हैं। अगर वो मेरी हेल्प करती है आपको तो आप उसे यूज करके इन 15 क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। बट इन 10 क्वेश्चंस के अंदर आपको hit and trial method use नहीं करना चाहिए, because आपके 10 गलत क्वेश्चंस आपके 10 नंबर ले जाते हैं, मतलब कम से कम आपके 2.5 क्वेश्चंस गलत हो गए, इसका डायरेक्ट इंपैक्ट आपके क्वेश्चन पेपर पे पड़ता है, क्योंकि करेक्ट आंसर पे आपको 4 नंबर मिल रहे हैं और टोटल 300 नंबर आपके आएंगे जिसके ऊपर आपको पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है। और मेरा टारगेट है आपकी बार मिनिमम 200 प्लस। जितने बच्चे मेरे साथ मेरे बैचेस के अंदर हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमने एक टारगेट रखा है कि मिनिमम 200 प्लस टारगेट हमारे बच्चे का होना चाहिए। बट वेयर एज मैं आपको बता दूं, कट ऑफ आपकी लगभग एक सौ पिचासी से एक सौ पचानवे जनरल की जानी चाहिए। ये मेरा प्रिडिक्शन है। अभी तक इसके पीछे की कोई मैं आपको धारणा या फिर कोई एक तरीके से श्योरिटी नहीं दे सकता, but this is my prediction और मेरे प्रिडिक्शन अभी तक कभी गलत नहीं गए हैं। Let us talk about subject wise weightage जो कि लास्ट ईयर आया था। अब उसका इंपैक्ट इस साल क्यों है ये आप जान लीजिएगा भाई, पहले बता रहा हूं। सबसे बड़ा इंपैक्ट आपके एग्जामिनेशंस के अंदर लेकर आता है, कौन लेकर आता है? That is your logical reasoning. देखिए सबसे ज्यादा वेटेज जो है वही सब्जेक्ट आपको प्रायोरिटी बेसिस पे रखना भी पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है आपकी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। यहां पे आपके लास्ट ईयर 21 क्वेश्चन देखने को मिले हैं। इसके बाद है आपका करंट अफेयर्स एनजीए, जहां पे आपको 19 क्वेश्चन, इंग्लिश जहां पे आपको 20 क्वेश्चन, कंप्यूटर जहां आपको 9 से 10 क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। डिफरेंट डिफरेंट पेपर्स के अंदर ये नंबर्स ऊपर नीचे हुए हैं और ये नंबर्स एक या दो नंबर ऊपर नीचे ही हुए हैं। तो अब आप जब अपना स्टडी प्लान बनाएं, जब आप अपना preparation का स्ट्रैटेजी बनाएं, तब आपको ये श्योर कर लेना है कि मेरी स्ट्रैटेजी इस फ्लो में होनी ही चाहिए, क्योंकि यही आपका मार्किंग स्कोरिंग आपका पूरा का पूरा परफॉर्मा होने वाला है। Let us know about the important dates. सबसे पहली तो भैया डेट सबको पता है, रजिस्ट्रेशन हो चुका है। सेवंथ जो कि हमारी लास्ट डेट थी वो हमारी लास्ट डेट जा चुकी है। अब हमारे पास 9 से 11 की जो डेट है, ये इंपॉर्टेंट डेट इसलिए है बिकॉज 9 से 11 आपके पास रेक्टिफिकेशन का जो भी बदलाव आप लाना चाहते हैं, अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया है प्लीज इसको ध्यान रखिएगा, अपने फॉर्म को बहुत अच्छे से चेक कर लीजिएगा, बिकॉज अगर एक छोटी सी मिस्टेक हुई तो आपकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी। आप एग्जामिनेशंस बहुत अच्छा देकर आए, आपका सिलेक्शन हो गया, सब हो गया, लेकिन आपको एडमिशन नहीं मिलेगा अगर आपके एडमिशन फॉर्म के अंदर किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक है तो। तो प्लीज अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है उसको माइन्यूटली चेक कीजिएगा, उसमें कोई मिस्टेक है तो इस विंडो के अंदर अपना जरूर से ठीक कर दीजिएगा। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज कि भैया फर्स्ट वीक ऑफ मार्च के अंदर आपको जो है आपका रिलीज हो जाएगा क्या, that is your intimation slip, जिसके द्वारा आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहां आने वाला है। तो उसके अकॉर्डिंगली अपना ट्रिप प्लान कर लीजिएगा कि मैं मेरे एग्जामिनेशन हॉल तक किस तरीके से पहुंचने वाला हूं, बिकॉज मैं हमेशा ये ट्राई करता हूं कि मेरे बच्चों को ये गाइड करूं कि मिनिमम वन आवर पहले आपको अपने एग्जामिनेशन हॉल पे पहुंच जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि साइकोलॉजिकली साइंटिफिकली ये प्रूवन है कि अगर आपका माइंड और आपका पूरा बॉडी जो है अगर वो स्ट्रेस में रहा लेट पहुंचने से, तो उसका इंपैक्ट आपके एग्जामिनेशंस पे भी होता है। सो एक घंटा पहले पहुंचिए, अपने आप को रिलैक्स कीजिए, नॉर्मलाइज होइए, आपकी बॉडी को रिलैक्स कीजिए, माइंड को रिलैक्स कीजिए, and then just be calm. आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ना ही किसी यार दोस्तों के बीच में जाके आपको डिस्कशंस करना है कि मैं ही भगवान है, मुझे ही सब कुछ आता है या मुझे कुछ नहीं आता है, कोई बातचीत नहीं।
जस्ट काम डाउन, अपने आप को समय दीजिए, रिकॉलेक्ट कीजिए चीजें अगर आपके दिमाग में जो चल रही हैं, अपने दिमाग को शांत रखिए। जितना हो सके मेडिटेशन जो है आप एकदम साइलेंट जगह पे बैठ के अपने आप को जो है एकदम काम डाउन कर सकते हैं एग्जाम से पहले, ठीक है। अगली बात करता हूं कि भैया आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, तो ये भी लगभग आपके फर्स्ट वीक के अंदर आ जाएगा और आपका एग्जामिनेशन जो है 11 से 28 मार्च के बीच में है। क्यों? क्योंकि किसके अंदर अलग-अलग जो है बेसिकली, अ, स्केड्यूल्स आते हैं, उसके तहत आप कौन से स्केड्यूल के अंदर आपका एग्जाम पड़ता है ये डिपेंड करता है, क्योंकि CUET PG के अंदर जो है बहुत सारे एग्जाम्स इनको लेने हैं। मेरा प्रेडिक्शन है कि लगभग 15 से 22 तारीख के बीच में आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। अगली बात करता हूं CUET PG के आंसर की कब आएगी, ये सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में आएगी। जैसे आप एग्जाम देंगे उसके 15 से 20 दिन के अंदर आपके पास आंसर की आ जाएगी, जिससे कि आप मैच कर सकते हैं कि आप कितना सही करके आए हैं, कितना आप गलत करके आए हैं, और इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका स्कोर कहां तक जा रहा है। अगली इंपॉर्टेंट बात है आपका रिजल्ट, ये थर्ड वीक में आ जाएगा बेटा, और जब थर्ड वीक में रिजल्ट आएगा तब पता चल जाएगा कि आप में से कौन-कौन है जो कि इंडिया की टॉप यूनिवर्सिटीज से अपनी लॉ की डिग्री करने वाला है। तो मेरी तरफ से सभी को ऑल द वेरी बेस्ट है कि भैया मेहनत करिए, दिल लगा के करिए, जी फाड़ के करिए। अब की बात एकदम एकदम जी लगा के काम करिएगा भैया कि हमको इस साल किसी भी कंडीशन के अंदर जो है CUET PG LLB क्रैक करना है। देखो भाई, आपका समय आपके पास है और आपका समय आपसे कोई नहीं छीन सकता। 24 घंटे हर बच्चे को मिलने वाले हैं, वही 24 घंटे आपको मिलने वाले हैं। उसका सही से उपयोग आप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब ये एक लिस्ट आप देख लीजिएगा जिससे आपको जनरल आइडिया पड़ जाएगा। लास्ट ईयर 235 से 237 जनरल की गई थी कट ऑफ लिस्ट, फर्स्ट जन, फर्स्ट लिस्ट जो है वो। अगली बात करूं ईडब्ल्यूएस तो 210 से 211, ओबीसी 195 से 197, 175 से 177 एसटी एंड 128 से 130, that is your ST, sorry this is SC and this is your ST. ये लास्ट ईयर का कट ऑफ है। अब देखिए इसका इंपैक्ट इस साल क्या पड़ेगा। इस साल 100 नंबर कम हुए हैं, तो क्या आपको लगता है कि ये 235 से सीधा 135 आ जाएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। 100 नंबर कम हुए हैं तो 100 नंबर का एग्जैक्टली डायरेक्ट इंपैक्ट आपकी कट ऑफ लिस्ट के ऊपर नहीं पड़ता है, सिर्फ और सिर्फ 50% आपका कट ऑफ लिस्ट के ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ सकता है। सो, अब की बार मेरा एक्सपेक्टेशंस है कि ये लगभग 175 से लेके 195 के बीच के अंदर आपकी कट ऑफ लिस्ट आनी चाहिए फॉर दिस अपकमिंग ईयर, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड लिस्ट देख रहे हैं आप, 231, 205, 186, 160 एंड 123। और थर्ड कट ऑफ लिस्ट जो कि थर्ड कट ऑफ लिस्ट जो कि यहां से सिर्फ 5 नंबर ही और नीचे जा पाई है, तो लगभग 225-26 के लगभग जो है लास्ट कट ऑफ लिस्ट हमको देखने को मिली जनरल की। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सिलेबस की, और इनमें से कुछ टॉपिक्स मैं टिक करके जा रहा हूं, उनके ऊपर फोकस जरूर कर लीजिएगा। पहला है आपका सिनोनिम एंड एंटोनिम, ये दोनों ही टॉपिक आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा है आपका analogies, idioms and phrases, sentence rearrangement, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। And then is your fill in the blanks and reading comprehension.
and indirect and direct speech. ये वो है, ये वो टॉपिक्स हैं जो कि बिल्कुल आपके एग्जाम में आपको 100% देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे और यहां से आप स्कोर भी कर सकते हैं, बिकॉज यहां पे महाभारत मतलब आपके पास में सारा का सारा मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो पूरा का पूरा आप कलेक्ट कर पा रहे हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट जिसमें सबसे ज्यादा बच्चा डरता है and that is your general knowledge. देखिए जनरल नॉलेज के अंदर आपको तीन चीजें हैं जिसके ऊपर फोकस करना है। अब की बार एक नया इंट्रोडक्शन हुआ है legal awareness and trade awareness. इसमें डरने की कोई बात नहीं है। लीगल अवेयरनेस के अंदर ज्यादा से ज्यादा अगर कोई टॉपिक आपको देखने को मिलेगा that would be more about the polity, ठीक है। तो पॉलिटी से ही रिलेटेड आपको यहाँ पे लीगल अवेयरनेस देखने को मिलेगी। तो लीगल अवेयरनेस का मतलब ये नहीं है कि आप जाके लॉ पढ़ने लग जाएं, जी नहीं, लॉ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मेरा एक लीगल अवेयरनेस का पूरा लेक्चर आएगा जहां पे मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लीगल अवेयरनेस से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो क्वेश्चंस लेकर आऊंगा। तो आप वो सीरीज मेरी पूरी देख सकते हैं लीगल अवेयरनेस की। एक वीक में आपका पूरा लीगल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपके कवर करवा दूंगा। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका लिटरेचर है, इसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, पर्सनालिटीज, यहां से सवाल हमेशा बनते हैं और इस साल भी बनेंगे। वो पर्सनालिटीज चाहे अवार्ड्स की हो सकती है, वो पर्सनालिटीज चाहे किसी भी तरीके से बहुत फर्स्ट टाइम इन इंडिया वाले हो सकते हैं। इस तरीके के पर्सनालिटीज जो है आपसे सवाल हर साल पूछे जाते हैं, इस साल भी ये हॉट टॉपिक रहेगा। And then is your economic. Economy से रिलेटेड सवाल जो है वो बने ही हैं और बनते ही रहेंगे, बिकॉज इसकी नॉलेज एक एस्पिरेंट को होनी ही चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां से क्वेश्चन आपका पक्का आएगा। इसके बाद में है आपका अवार्ड्स, जो कि 100% सवाल आप देख पाएंगे ही पाएंगे, और इसके लिए आप मेरी अवार्ड्स एंड ऑनर्स की पूरी क्लास देख सकते हैं, आपको बहुत हेल्प आउट करने वाला है। अगला है साइंस एंड पॉलिटिक्स। देखिए साइंटिफिक पॉलिटिक्स ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से क्वेश्चन बनते हैं, और साइंस के ऊपर मैं ऑलरेडी जो है टॉपिक जो है उसकी क्लास ले चुका हूं। अगला है नेशनल एंड इंटरनेशनल अफेयर्स। देखिए इंटरनेशनल अफेयर्स को वही अफेयर्स इंपॉर्टेंट है जो कि आज के टाइम पे इंडिया से रिलेटेड है या फिर इंडिया से इनडायरेक्टली कनेक्टेड है। इन सारे टॉपिक्स को आपको पढ़ना है कहां से, that is your current affairs and GK में से। ये मैंने जो भी येलो किए हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि आपके गुड टू गो टॉपिक्स होने ही चाहिए। अगली बात करता हूं लॉजिकल रीजनिंग। तो सबसे बड़ा सिलेबस आपको लॉजिकल रीजनिंग का ही मिलता है और इसके लिए अनअकैडमी के ऊपर आपको सबसे बेस्ट फैकल्टी मिल जाएगी, that is your Honey sir, जो कि ये सारे टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं एंड दैट टू एक लगातार मैराथन्स के द्वारा। मतलब आप एक टॉपिक पे बैठ गए तो पूरा टॉपिक निपटा के ही आपको उठना है, and this is how should be your you know complete strategy of examinations, ठीक है। तो आप ये सारे जो है ये पूरा का पूरा आपका सिलेबस है फॉर योर लॉजिकल रीजनिंग जो आपको कवर करना है, और यहां से आपके सबसे हाईएस्ट मार्क्स भी यहीं से स्कोर करने का आपको मौका मिलेगा। अगला सवाल करता हूं मैं क्वांट के बारे में। तो बेटा ये क्वांट जो है ये बेसिकली वही क्वांट है जो आपने टेंथ तक पढ़ी है, लेकिन थोड़ा सा लेवल इसका बेहतरीन किया जाता है। क्यों? क्योंकि आप एक ग्रेजुएट होके एक किसी एग्जाम को प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ये तो बट ऑब्वियस सी बात है कि ग्रेजुएशन के लेवल का आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ कंटेंट मिलेगा।
ये सारा का सारा सिलेबस आपका क्वांट का है जो कि आपको कवर करना है, और क्वांट भी आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट में से एक होगा बेटा, जिसके अंदर second highest number of questions आपको यहां से देखने को मिले। लेकिन एनटीए का कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं है कि जैसा पिछली बार पेपर आया था उसी हिसाब से अब की बार भी आएगा। हो सकता है अब की बार कोई टॉपिक से क्वेश्चंस ज्यादा आ जाए, किसी से कम आ जाए, तो आपको प्रिपरेशंस तो अपनी बराबर करनी ही पड़ेगी। कंप्यूटर एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से सबसे कम सवाल देखने को मिले, और मेरा प्रेडिक्शन अब की बार भी यही कि यहां से क्वेश्चंस आपको कम देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए आप एक ओवरव्यू जो है वो इसका आप कर सकते हैं, बहुत ज्यादा इसको समय देने की जरूरत नहीं है, बिकॉज ये आपके पेपर के अंदर मैक्सिमम 10 से 15% का ही आपका जो है वेटेज ले पाएगा। तो इसके ऊपर ज्यादा फोकस करके समय वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। बेसिक्स आपको पता होने चाहिए, उन्हीं बेसिक्स से आपका सवाल आने वाला है। अब ये सारी तैयारी करने के लिए क्या किया जाए, तो देखिए अगर आप 2025 को टारगेट करते हैं, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो कि सच में जागरूक है, जिनको पता है कि मैं आज सेकंड ईयर में हूं, 2025 में मुझे CUET PG LLB करना है, मुझे एमएच सेट LLB करना है, या फिर अगर आप एनएलयू से LLB करना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चों को ऐसा नहीं पता है कि एनएलयू के द्वारा भी आप LLB कर सकते हैं, एंड that to India की टॉप एनएलयू। जी हाँ, एनएलएसआईयू बैंगलोर ऑफर करती है आपको एनएल सेट। जी हाँ, this is our NL set जो कि आपको ऑफर किया जाता है किसके द्वारा, एनएलयू बैंगलोर के द्वारा। तो अगर आप LLB एनएलएसआईयू बैंगलोर से करना चाहते हैं तो आपको एनएल सेट को टारगेट करना होगा। अगर आप जीएलसी आईएलएस के द्वारा करना चाहते हैं तो आपको एमएच सेट करना होगा। लेकिन अगर आप बीएचयू या फिर डीयू से करना चाहते हैं तो आपको CUET PG LLB के द्वारा ही एग्जाम देना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि ये पायनियर बैच ही क्यों। सी फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपका 25 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है और ये पूरा कंप्लीट आपका वन एंड हाफ ईयर का प्लान है। मतलब अभी जनवरी से लेके आने वाले मई तक आप इसके अंदर पढ़ाई करने वाले हैं। वेरी इंपॉर्टेंट आपका इतना बड़ा प्लान जिसके अंदर पूरा स्केड्यूल के साथ हम पढ़ाएंगे। और क्यों, वाई अनअकैडमी? देखिए बहुत बड़ा डिफरेंस है, बहुत सारे बच्चों का डाउट भी रहा और मुझसे पूछा भी, सर वाई अनअकैडमी? देखिए जैसे आप क्लास के अंदर अपने हाथ खड़ा करते हैं और सवाल पूछते हैं, similarly on the platform of Unacademy आप अपना हैंड रेस करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। Similarly when you ask for your doubts, तो ये डाउट सॉल्विंग के लिए एक अलग से टैब मिलता है जहां पे आप पिक्चर क्लिक करके भी पूछ सकते हैं। If you have any doubt, आपने किसी भी नोटबुक से, बुक में से कोई भी एक क्वेश्चन जो है आपको नहीं आता, आप उसकी पिक्चर क्लिक कीजिए और डाउट सेक्शन के अंदर उस पिक्चर को अपलोड कर सकते हैं। आपको सवाल बताने की जरूरत नहीं है, टाइप करने की जरूरत नहीं है, ये आपका समय बचाता है। और ये सारी फैसिलिटीज आपको कहां मिलती हैं, सिर्फ और सिर्फ अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे। साथ के साथ जो हमारा क्रैश कोर्स आएगा CUET PG LLB 2025 का, उसका भी एक्सेस आपको डायरेक्ट मिलेगा, जिसमें हम पूरा रिवीजन कराते हैं एकदम स्पीड के अंदर। साथ के साथ मॉक पेपर्स का एनालिसिस आपको यहां मिलने वाले हैं। 10 फुल लेंथ मॉक टेस्ट। देखिए कोई भी एग्जाम तैयारी कर रहे हो, मॉक नहीं लगाया तो समझ लीजिए कुछ नहीं लगाया, मॉक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। And all this will be you know purely given to you. Unacademy के द्वारा ये सब कुछ आपको मिलेगा और इसको आप अनअकैडमी के स्टोर से जाके परचेज कर सकते हैं। And for the maximum discounts you can use the code जो कि मैं हर क्लासेस के अंदर मेरा प्रमोट करता हूं, आपको बताता हूं। उस कोड के uh, द्वारा आप ये सारे के सारे बैचेस परचेज कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंटली कुछ टिप्स जो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि लास्ट के अंदर मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहली बात, जो सबसे पहले शुरू करता है वही सबसे आगे निकलता है, ये तो फिलॉसफी हमेशा से प्रूफ होती आई है। तो सबसे पहली बात है the early bird catches the worm. तो जितना जल्दी शुरू करेंगे उतना बेहतरीन है। आप मेरा वीडियो देखने के बाद अगर स्टार्ट करते हैं तो भी जरूरी है कि आप अब मेहनत जो है वो अपनी उस लेवल की ही करें, क्योंकि आपसे आगे वो बच्चा जरूर होगा जो कि एक साल से तैयारी कर रहा है। और अगर आप 2025 टारगेट कर रहे हैं तो ये सबसे बेस्ट टाइम है, बिकॉज इस समय आप अपना बेस क्रिएट कर सकते हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है कि बिगिन रीडिंग सम न्यूज़पेपर। ये आपका रीडिंग हैबिट भी बनाएगा, ये आपका करंट अफेयर भी सॉल्व करेगा और साथ के साथ में इंग्लिश न्यूज़पेपर अगर आप पढ़ते हैं तो ये आपकी इंग्लिश भी बेटर करेगा। और इसके लिए डेली सुबह 10 बजे मेरी क्लास आती है, जहां पे सुबह डेली 10 बजे जहां पे मैं पूरा न्यूज़पेपर एनालिसिस कराता हूं विथ 360 डिग्री एनालिसिस। जी हां, पुराने सारा कुछ उस टॉपिक से रिलेटेड सब कुछ मैं आपको यहां पे बताता हूं। तो आप चाहें तो एक क्लास मेरी अटेंड करके देख लीजिए। अगर आपके लाइफ के अंदर न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट अगर मैंने नहीं ला दी तो आप मेरा नाम जो है वो आपकी इच्छा से रख लीजिएगा, इस चीज का मैं आपसे वादा करता हूं। अगली बात है have a to do list. मैं इसके लिए सबसे ज्यादा वाउच करता हूं माय डियर चाइल्ड, मैं आपको सच बता रहा हूं, अगर आपने टू डू लिस्ट बनाने की आदत डाल दी, टू डू लिस्ट का मतलब है कि आपको अपना सिलेबस, अपने पूरे के पूरे करिकुलम को डिस्ट्रीब्यूट करना है। दैट मीन्स अगर आपके पास एक महीना है तो एक महीने में अगर सपोज आपके पास 100 टॉपिक्स हैं, 100 टॉपिक्स को 30 डेज में डिवाइड कीजिए, that is your monthly to do list. अब जब मंथली बन गई उसके बाद उन 30 टॉपिक्स को वीकली डिवाइड कीजिए, ठीक है। जैसे फॉर एन एग्जांपल 13 13 टॉपिक्स हर वीक में आते हैं, सॉरी 12 12 टॉपिक्स हर वीक में आते हैं। अब आपने 12 टॉपिक्स एक वीक के अंदर आपको पढ़ने हैं। अब एक वीक में 12 पढ़ने हैं, उसमें से आज कितना पढ़ना है, ये आपका डेली टू डू लिस्ट है। और ये डेली टू डू लिस्ट बनाने के लिए आपको मैक्सिमम 10 मिनट चाहिए सुबह। लेकिन इससे फायदा क्या होगा, आपने टॉपिक बनाया ए बी सी डी कि मुझे आज ये चार टॉपिक्स पढ़ने हैं। अब जब आप एक टॉपिक पढ़ लेते हैं, प्लीज कट इट डाउन, इसको काट दीजिए भाई, क्योंकि ये जो आप कटिंग करेंगे ना, इससे पहली बात तो ये कि आपको पता चल पाएगा कि आज मुझे एक्चुअली पढ़ना कितना था और मैंने पढ़ा कितना है। देखिए घंटों के अंदर कैलकुलेशंस कभी नहीं की जा सकती पढ़ाई की कि मैंने 8 घंटा पढ़ लिया मेरा काम हो गया। नहीं भाई, 8 घंटे में आपने वैल्यूबली पढ़ा कितना है ये आपको टू डू लिस्ट बताएगी, and this will give you an sense of achievement. क्योंकि आपने चार टॉपिक लिखे थे, चारों टॉपिक आपने बाय द नाइट जब आप सोने गए तो चारों टॉपिक कटे हुए हैं, ये आपको एक सेंस ऑफ अचीवमेंट देखा। इसीलिए मैंने कहा कि लास्ट के अंदर मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट टिप देने वाला हूं। ये दो टिप आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगी, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये टू डू लिस्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। Last but not the least मैं आपको समझा देता हूं कि भैया आपको अपना टाइम डिस्ट्रीब्यूट करना कैसे है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बहुत गौर से सुनिएगा।
डेली आपको 45 मिनट्स न्यूज़पेपर रीडिंग के लिए देने हैं, जो कि आप सुबह 10 बजे मेरे साथ दे सकते हैं मॉर्निंग 10 एम में, जहां पे आपका न्यूज़पेपर रीडिंग भी हो गया, साथ में न्यूज़पेपर का एनालिसिस भी हो गया और कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी हो जाएंगे। अगली बात करता हूं लैंग्वेज। आपके इंग्लिश टॉपिक जितने भी हैं, एक घंटे की पढ़ाई आपको डेली इंग्लिश की करनी पड़ेगी टॉपिक वाइज। देन रीजनिंग, कम से कम आपको डेढ़ घंटा यहाँ पे रीजनिंग को देना है और क्वांट कम से कम डेढ़ घंटा आपको यहाँ पे देना है। और अगर आप किसी यूनिवर्सिटी की तैयारी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो उस यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशंस के लिए आपको कम से कम दो से ढाई घंटे डेली आपको देने हैं। जब आप ये पूरा दिन का स्केड्यूल ऐसा बनाएंगे, इसके बाद आपको कम से कम चार घंटे का रिवीजन, जो कुछ आपने पढ़ा है इस पढ़े हुए का पूरा रिवीजन, साथ के साथ में कुछ प्रैक्टिस आपको करनी है। ये स्केड्यूल आपका हमेशा बने रहना चाहिए। इस स्केड्यूल से अगर आपने पढ़ा तो बेटा मैं आपको बता दूं, ईयर एंड तक आपको ऐसा फील होगा कि सच में CUET PG बहुत आसान एग्जाम है। लेकिन ये आपको प्लान अभी से स्टिक करना है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, आपको वीकली दो पेपर्स जो है आपके जो पीवाईक्यूज हैं, बच्चे समझते ही नहीं है इसके बारे में, जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं जो ऑलरेडी आ चुके हैं, इन पेपर्स को हर हफ्ते में दो बार पेपर आपको अटेम्प्ट करने हैं। सपोज ऑलरेडी आठ पेपर आ चुके हैं, टोटल आठ पेपर्स हो चुके हैं, एट पेपर्स को आपको डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिए एक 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 करके, और इन पेपर्स को आपको रेगुलर बेसिस के ऊपर प्रैक्टिस करना है। This is really really very important. और इसके बाद मॉक टेस्ट वीकली थ्राइस आपको जो है, ये जो टाइम पीरियड आपका बचा है एक महीना, इसके अंदर हर वीक आपको तीन मॉक टेस्ट मिनिमम आपको प्रैक्टिस करने हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। दिस इज ऑल अबाउट आपका पूरा स्केड्यूल किस तरीके से चलना चाहिए, and this is all available. आपको ये न्यूज और ये सारी इंफॉर्मेशन जो है बहुत सारे चैनल्स पे मिलेंगी, लेकिन इस तरीके की चीज जो मैंने आपको ये गुडीज दिया है कि आपकी प्रिपरेशंस में चार चांद क्या लगाता है, वो है ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। 99% ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं वो इस चीज में फेल हो जाते हैं कि उनकी तैयारी बहुत स्ट्रांग होती है, स्टार्ट से बहुत मेहनत की होती है, लेकिन लास्ट स्टेज पे आके ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजीज होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस होते हैं, एंड वेरी प्रिसाइसली जब आप एग्जाम को अटेम्प्ट करते हैं तो अटेम्प्ट रेशियोज को कैसे बढ़ाना है, ये सब कुछ आखिरी के इस स्टेज के अंदर किया जाता है और वो 99% बच्चों को नहीं पता होता है। एंड उसी के लिए हमने डिजाइन किया है सीयूईटी मैराथन 2024 का बैच, जो कि आपको हेल्प करने वाला है आपके CUET PG LLB के एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए। जी हाँ, अनअकैडमी का ये पूरा का पूरा जो बैच है ये एट्थ ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो एक दिन की भी देरी आपके लिए बहुत बहुत लंबी जर्नी बन सकती है। तो आई रिक्वेस्ट एवरीबॉडी कि do not wait for a single day, enroll today and just start your journey with Unacademy. But many times students ask me कि sir why only Unacademy, why not somebody else? तो I give you very precise answer of it. First of all, you have an option of raise your hand. Literally I am telling you guys, जैसे आप क्लास के अंदर अपने हैंड रेस करके अपने यू नो डाउट्स पूछते हैं, उसी तरीके से आप यहाँ पे हैंड रेस करके बाय यू नो स्पोकन आप बात करके अपना सवाल पूछ सकते हैं, जो कि टाइपिंग में आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है एंड क्लियरली आपको जैसे आप क्लास के अंदर डाउट आपका जो है सॉल्यूशन मिल जाता है। लेकिन सर इसके अलावा क्या?
कई बार ऐसी सिचुएशन आती है, आप किसी बुक से कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे और आपको उसका आंसर नहीं आता। अब क्या आप ये लिख पाएंगे कि two into three is equals to six, six divided by this, और यहां से ये वो इतना बड़ा कैलकुलेशन फिगर ये सब आपको नहीं लिख पाएंगे। तो उसके लिए आपके पास ऑप्शन होता है that is in class doubt solving tab. इसमें आप अपना डाउट जो है उसकी पिक्चर अपलोड कर सकते हैं एंड डायरेक्टली आपके टीचर जो है आपके डाउट को स्क्रीन पर लेकर आ जाएंगे और आपके डाउट को सॉल्व कर दिया जाएगा। ये वो फीचर्स हैं जो एडटेक इंडस्ट्री में सिर्फ अनअकैडमी आपको देता है, because we believe in giving the best education at, at the best experience, so that आपको पढ़ाई करने का दिल तो करे। बहुत सारे और edu, uh, you know, uh, uh, different different methods हैं जिसके थ्रू इंटरेस्ट को और डेवलप किया जा सकता है बच्चे के अंदर। And most importantly, you will get 70, you know, uh, live classes right now for this batch, जहां पे आपको सारे के सारे कोर्स के सारे के सारे लेक्चर्स को वापस से रिवाइज कराया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, साथ के साथ में very precisely mock analysis. That is, that is really really very important, because यहां पे आपको 10 फुल लेंथ मॉक मिल रहे हैं सीबीटी बेस्ड। जैसा आपका पेपर होने वाला है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वैसे ही आप ये पेपर्स देने वाले हैं with the latest pattern of 75 questions and with a very good difficulty level. Easy mocks देके प्लीज अपने आप को आउटबर्स्ट मत करिएगा, बिकॉज यहाँ पे मॉक्स का लेवल बहुत अच्छा रखा गया है जैसा आपका पेपर में होता है। तो आप लोगों से मिलूंगा बहुत ही जल्दी आपके साथ में अनअकैडमी के इस प्लेटफॉर्म पे। अगर मेरी तरफ से दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा and for all other updates like this please channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर।